तो दोस्तों, इस वीडियो के शुरू होने से पहले आप कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिख दीजिए, क्योंकि एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है दुनिया की सबसे बड़ी Aircraft engine manufacture company की तरफ से, जहां पर कंपनी दो भारतीय कंपनियों के साथ समझौता कर रही है और इस समझौते की लिस्ट में टाटा भी शामिल है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो को छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों, हाल ही में आई टाइम्स ऑफ India की रिपोर्ट के मुताबिक ये इन्फॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं, जहां पर फ्रांस की सबसे बड़ी और दुनिया की सबसे बड़ी aircraft engine manufacture company Safran India के अंदर 305 मिलियन यूएस डॉलर का निवेश करने जा रही है, जहां पर इस निवेश से दो प्रोजेक्ट तैयार किए जाएंगे। पहले प्रोजेक्ट में Hyderabad के अंदर 200 मिलियन खर्च करके रखरखाव और मेंटेनेंस के लिए MRO तैयार किया जाएगा। इसके अलावा LEAP इंजन्स के लिए दुनिया की सबसे बड़ी एमएनसी की स्थापना भारत में ही की जाएगी। इसके अलावा कंपनी मुंबई और Hyderabad के अंदर एक एक IT centre खोलेगी, जहां पर 1000 से भी ज़्यादा लोगों को रोजगार दिया जाएगा और यहाँ पर कई बड़ी रिसर्च की जाएंगी एयरक्राफ्ट इंजन्स के लिए। इसके अलावा कंपनी बहुत जल्द HAL यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ मिलकर के डिफेंस साइड एक पार्टनरशिप भी करने जा रही है। और बात की जाए यहाँ पर टाटा के बारे में, तो टाटा बहुत सारे नए विमान इंजन की तलाश कर रही है। ऐसे में कंपनी ने बातचीत की है टाटा के साथ और अब अपकमिंग जो भी नए एयरक्राफ्ट होंगे टाटा के, उनमें भी इन इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा और इनका प्रोडक्शन भारत में ही होगा। एंड इसी के साथ में सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि LEAP इंजन और MRO रखरखाव के लिए Safran आखिर भारत को ही क्यों चुन रही है। तो इसका पहला सबसे बड़ा रीज़न है कि दुनिया भर में जितनी भी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं और अदर अदर कंपनीज हैं वो भारत में निवेश कर रही हैं, क्योंकि आने वाले फ्यूचर में भारत एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर बनने वाला है। और दूसरा रीज़न ये है कि भारत के पास मेनी टाइप ऑफ इसी कंपनी के इंजन्स हैं जिनकी सर्विसेज और अदर फैसिलिटीज के लिए कंपनी यहाँ पर निवेश कर रही है। इसके अलावा कंपनी के यहाँ आने के बाद भारत के अंदर जो हवाई यात्रा है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और कंपनी 300 इंजन्स के साथ अपनी सेवा शुरू करेगी। एंड ओवरऑल रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो कंपनी 2025 में अपनी इस सर्विस को भारत में शुरू कर देगी। एंड ओवरऑल कंपनी के इस निवेश से भारत का बहुत सारा पैसा बचने वाला है। तो फ्रांस की इस कंपनी के इन्वेस्टमेंट के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।